Hello students, welcome back to another class. तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं बी ये थर्ड समेश्टर की एजुकेशन का सुच्छा सास्त का यूनिट नमबर वन हम कम्पलीट कर वारे हैं और ये है हमारा डे नमबर थ्री आलरडी हमने इस पे तेन वीडियो अप्रोड कर दिया है पहले वीडियो में हमने इसलेवस के बारे में डिस्कस किया था कि हमको इस पूरे सलेवस में क्या क्या चीज़े पढ़नी है और पिछली दो वीडियो में हमने पहली वीडियो में दर्सन के बारे में बात किया है और second video में हमने education के बारे में बात किया है सिच्छा के बारे में यूगि इस chapter का जो ये unit है ला इस unit का नहाँ है education and philosophy सिच्छा और दर्सन सिच्छा और दर्सन किस तरह से एक दूसरे से connected है इनका individually क्या मतलब है, वो हमने समझ लिया है किस्वे दो वीडियो में आज हम समझने वाले हैं, सिच्छा और दर्सन अगर एक साथ आते हैं तो एक वर्ड वन था सिच्छा दर्सन कि सिच्छा दर्सन जो कनेक्ट हो करके दर्सन और सिच्छा को बनाये गया है उसका कार्य क्या है, उसका important role क्या है education में या फिर एक social life में तो सबसे पहला कार्य के रुप में अगर हम देखते हैं तो इसका काम है नियमा कार्या means नियमों का निर्माड कर्मा कि अगर हम education ले रहे हैं तो उनमें कौन से rules होने चाहिए, अगर हम एक society में रह रहे हैं तो उसमें कौन से rules होने चाहिए, कौन से नियम होने चाहिए और जो भी नियम हो रहे है न वो नियम कहीं न कहीं time, situation, society के according होनी चाहिए क्योंकि अगर वो time के according नहीं हुआ मेभी कोई नियम आज चे हजार साल पहले important था पर आज मुझे important नहीं है तो फिर उस नियम का कोई मतलब नहीं होगा तो जो नियम बराया जाएं वो situation के according हो, time के according हो, society के according बेटर हो तो नियमक कारे भी है कि सिच्छा और दर्सन सिच्छा को भी लाया जाए विच में education को भी लड़ रहे और दर्सन के परस्पेक्टिव से भी मौलिक चीजों को देख करके भी ऐसे rules ऐसे नियम बने जो समाज के लिए better हो सके education के अगर बात करें क्या होता है कि जब कोई चीज चल रही हो मेभी एक system चल रहा है लेकिन आगे आने वाले time में मेभी कुछ चीजे change होने की requirement है तो आप वो चीजे परिकल्पना की जा सके कि हाँ इस चीज में यहाँ पर यह betterment की ज़रूरत है जहाँ पर यहाँ यह चीजे ठीक की जा सकती है इस system में यह थोड़ी सी problem है इसको हम ठीक करके इस तरह से कर सकते है तो यह एक तरह से परिकल्पना करना होगा कि हम परिकल्पना कर रहे है कि आगे आने वाली society को better कैसे किया जा सकता है कौन से rules होने चाहिए कौन से नियम होने चाहिए तो यह भी एक तरीके से सिच्छा दर्सन का कारे है कि education और दर्सन दोनों मिलकर के education को और society को उन दोनों के लिए better पर सके तो तीसरा है आपका समीच्छात्मक कारे समीच्छात्मक कारे में क्या आता है कि जब हम एक society में रह रहे है तो सिच्छा दर्सन का ये कारे है कि वो हमारी society को भी देखे और आस पास की जो other societies है उनको देखे कि उनमें क्या चीज़े है जो हमें नहीं है हमें कौन सी कमिया है या कौन सी चीज वहां से अच्छी है जिसको ला करके यहां पर implement किया जा सकता तो समीच्छा करना है अगर आप Indian society की बात कर रहो तो Indian education में ऐसी क्या कमी है जो हमें west से लेके आना चाहिए अपनी education में वहां से से शेखना चाहिए European country से सीखना चाहिए कि वहां पर ऐसा क्या है जो लोग इतने पैसे दे करके वहां पर education लेने जा रहे है तो सिच्छा दर्सन का ये कारे है कि वह समीच्छा करें कि वहां पर क्या चीज़ें चल रही है और किस चीज़ का trend है जो हमारी Indian society में भी हो सकता है तो वहां से चीज़ें सीख करके अपने country में अपने सिच्छा में अपने समाज में implement करना ही समीच्छात्म कारे गयलाता है तो ये रहा आपका तीसरा कार है सिच्छा दर्सन का अब अगर हम इसके बारे में बात करें कि सिच्छा दर्सन का छेत्र और विश्तार क्या है कि अगर हम पूरा समझें कि अकिर सिच्छा दर्सन हम कहा कहा देख सकते हैं किनकिन छेत्रों में सिच्छा दर्सन को हम देख सकते हैं समझ सकते हैं तो सिच्छा दर्सन के बारे में बात करें ना तो सिच्छा दर्सन की जो नवीन विचारधारा है इसके अनुसार ये है कि सिच्छा दर्सन जीवन के हर एक एसपेक्ट में देख सकते हो वो केवल एजुकेशन तक हिसीमित नहीं है बलकि समाज में भी किस तरह पर, किस टाइम पर, किस तरह के मौलिक नियमों का सामाजिक नियमों के जरूरत है वो भी सिच्छा दर्सन के छेतर के अंतरगत ही आता है बलकि कहीं न कहीं अब ऐसा नहीं है कि जीवन का कोई भी पहलू सिच्छा दर्सन से कनेक्ट ना हो कि सिच्छा दर्सन से अलग हो हर एक चीज में कहीं न कहीं एजुकेशन की कहीं न कहीं सिच्छा दर्सन की जरूरत बढ़ती है तो सिच्छा दर्सन का वो कारे जो समाजिक छेतर में है वो तो है ही बाकि सिच्छा संबंधी जितने भी कारे हैं जितने भी तत्तों हैं या भी समस्या है सिच्छा में कोई चीज आ रही है बिद्याले संगठन कैसा हो, अनुसासन कैसा हो, इन सारी चीजों का अध्यन कहीं न कहीं हम सिच्छा दरसन के बिस्तार में सिच्छा दरसन के छेतर में करते हैं यह सारी चीज़ें कहीं न कहीं सिच्छा दर्सन के छेतर में आती है कि किस तरह से जो है सिच्छा की विवस्ता होनी चाहिए, सिच्छा का आखिर मेन उद्देश क्या है, पाठकरम क्या हो, सिच्छा कैसे हो, बिद्याले क्या, संगठन कैसा हो, रूल्स कैसे हो, वो किस तरह स इसका कारण समझते हैं, तो पहला है आधार के कारण, मतलब कि सिच्छा दर्सन जो है, वो अपने आप एक बेस तयार करता है, कि किस तरह से एक समाज को बनाया जाए, और समाज को बनाने का जो सबसे पहला न्यू होता है, वो होता है एजूकेशन, क्योंकि बच्चा पहले घ जहां पर सिच्छा दर्सन की ज़रूरत पड़ती है, दूसरा चीज है आपका ब्यापक द्रिश्टी कोड के कारण, कि आपको एक ब्रॉड एस्पेक्ट अगर लाइफ का देखना है, तो कहीं न कहीं एजूकेशन में दर्सन को इंप्लिमेंट करना जरूरी है, जहां पर ए जहां प्लेक संकीट छेत्र में नहीं हो, बल्कि उसरी उस चीज को एक ब्रॉड प्रस्पेक्टीव से देख सकते हो, कि इसके पॉस्टिव नेगेटिव क्या होगा, गलत क्या होगा, अच्छा क्या होगा, वो चीज़ हैं तो सिच्छा दरसन कि आवसकता है व्यापक द्रि इसा होना चाहिए तो ये सारी चीज़ों में भी सिच्छा दरसन की जरूरत पड़ती है तीसरा है आपका जीवन के लच्च के निरधारण के रूप में देखो जीवन के लच्च को दले करके हर एक इंसान का अपना अलग प्रस्पेक्टिव हो सकता है बट एजे सोसाइटी ए आप अलग अलग प्रस्पेक्टिव से आप देख सकते हो लेकिन सच्छा दरसन आपको एक ऐसा प्रस्पेक्टिव देता है जो कहीं नकहीं education जो आप सीख रहे हो लगातार अपने जीवन में उससे और दरछन को connect कर आपको एक रूप देता है कि हाँ यार इस तरह से आपके जीवन का ये लच हो सकता है अगला है आपका सैचिक समस्याओं का समाधान में बिद्धी के रूप में मतलब सिच्छा में कोई समस्याओं आ रही है कोई प्राबलम आ रहा है कि इस तरह से एजुकेशन देने में बच्चों को समझ नहीं आ रहा है या वो इससे लर्निंग कम ले पा रहे हैं कम सीख पा रहे हैं या यह लर्निंग उनके लाइफ में इंप्लिमेंटेंशन के रुप में काम नहीं करेगी तो क्या करना चाहिए ऐस्से कि उनकी जो समझ नहीं आ रहा है उनको किस तरह के अनुसाहईोन में रहना चाहिए जो उनकी मौलिक्ता से भी कनेक्ट होता हूँ और उनकी society के perspective से भी connect होता हो और उनकी अपनी perspective से भी connect हो जाता हो अगला है आपका समाज के आदर्सों और मुल्यों के निधारण के रूप में कि मतलब समाज के लिए एक आदर्स का निधारण करना हो, मुल्य का निधारण करना हो कि किस तरह से एक समाज होना चाहिए एक समाज का एक बहतर समाज की तरफ किस तरह से कनेक्ट हो सकता है तो ये सारी चीजों का निधारण का काम भी किसका है सिच्छा दरसन की है तो इन सब चीजों में कहीं न कहीं कनेक्ट हो करके कहा रहा है कि सिच्छा दरसन की जरूरत बढ़नी ही बढ़नी है तो ये था सिच्छा दरसन की आवसिकता अब अगर हम इसके उद्देश के बारे में बात करें तो कहीं न कहीं उद्देश भी किसी चीज की जो जरूरत होती है ना में वो उन्ही जरूरतों को पूरा कर रहा होता है तो उसके उद्देश में भी अगर हम देखेंगे तो उसका उद्देश भी यही होगा कि हम यह जरूरते पूरी कर रहे हैं तो सबसे पहला उद्देश है, सिछ्छा के विभिन अंगों पर मौलिकता के रूप में विचार करना. कि सिच्छा के जो भी पार्ट है, चाहे सिच्छक हो, चाहे आपका स्कूल कॉलेज हो, या फिर आपका पाठिकरम हो, इन सभी चीजों में मौलिक्ता का ध्यान रखना, इन सभी चीजों पर, विभिन अंगों पर मौलिक विचार करना, कि ये चीज जो भी है, सिच्छक हो, बि सिच्छा के बीच दरसंगा परपज का है इसका डिसाइड करना भी सिच्छा दरसंगा दैस है तीसरा है आपका उद Só के लिए उन्मुख करना मतलब एक उद्देश्ट तो रिसाइड हो गया कि हाँ यार सिच्छा का ये उद्देश्ट की तरफ जो बच्चे है जो हमारी आने वाली जन्रेशंस है उनको उन्मुख करना मतलब उस तरफ लेके जाना कि यार यह देखो तुमारा यह वो कहलाता है आपका उद्देश के लिए उनमुख करना तो ये भी एक उद्देश है सिच्छा दर्सन का चौथा उद्देश है सिच्छा दर्सन का कि जो हमारा देश है, हमारी समाज है उसकी अपनी कुछ संस्कृती है अपना एक culture है, उस culture की सुरच्छा करना और कहीं न कहीं जो ये चीज सिच्छा के उद्देश का निधार किया जा रहा है या सिच्छा के अलग-अलग अंगों में मौलिक्ता लाई जा रही है ये मौलिक्ता आती कहां से, ये आती है हमारे culture से अगला है आपका अनिष्टा में मारक दर्सन करना भी सिच्छा दर्सन का ही उद्देश है में भी कोई ऐसी situations आ रही है जो आज से पहले नहीं आई है तो इन situations पर जो सोचना है इन पर ठिंक करना है वो कौन करेगा दर्सन सास्त्री करेंगे दर्सन ही करेंगे कि इस situation में सबसे best तरीका क्या हो सकता है जिससे हमारा culture भी secure रहे है और हम आगे भी बढ़ सके जो problem आई है इस problem का हम solution भी ला सके तो इसका काम भी कौन करता है सिच्छा दर्सन तो ये सारे सिच्छा दर्सन के कहीं न कहीं उद्देश से आते हैं ये हम discuss करेंगे अगली वीडियो में तो I hope ये वीडियो तुम्हें समझ में आया होगा वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिए पहली बाइस चैनल पे आए तो प्लीज बिजिट दा चैनल इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइकन सब्सक्राइब कर लीजेगा बिलते हैं आप से अगले वीडियो में